नमस्कार दोस्तों एक बार फिर से आपका स्वागत है टार्गेट विद गोश्वामी यूटूब चैनल में मैं सुनील गोश्वामी और हमारा 40 दिन का जो स्टेटिक जिक्के का कोर्स चल रहा था उसका ये लेक्षर नूबर 7 है विडियो आपने नहीं देखें तो आप डिस्क्रिप्शन में लिंक देदूँगा मैं वहाँ से देख सकते हैं या फिर प्ले लिष्ट में जाके भी आप देख सकते हैं विडियो के लास्ट में मैं आपसे कुछ 4-5 क्यूस्टन है जो जो चीज मैं करवाऊंगा उसी में से पुछूंगा तो आप जरूर उस पे कॉमेंट करें आज हम गुजरात के बारे में पढ़ने वाले हैं बहुती अच्छी इंफोर्मेशन है इसमें सारे के सारे क्यूस्टन आपके कवर होंगे और गुजरात एक ऐसा स्टेट है जिससे हर एक्जाम में क्यूस्टन जरूर पूछा जाता है तो चलिए स्टार्ट करते हैं यदि आप new viewer है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और सभी जो है टेलिग्राम का जो चैनल है उसे जुड़ जाए टेलिग्राम से ताकि आपको मैं वहां PDF प्रोवाइड करवास कूँ तो चलिए स्टार्ट करते हैं सबसे पहले हम बात करें गुजरात के बारे में तो गुजरात की जो है formation जो स्थापना है वो कब होई है एक माई, एक माई 1960 को एक गुजरात है जो एक माई 1960 को ठीक है बढ़ा है राजदानी आप सबको पता है कि गुजरात की जो राजदानी है वो क्या है गांधी नेगर है क्लिए रहा है चलिए वर्तमान में जो मुख्य मंत्री है वो है विजे रुपाणी और राजेपाल का नाम है जो है आचारिये देवर्थ ठीक है आचारिये देवर्थ है वो क्या है वर्तमान में वागे गुजरात के राजेपाल है मुख्य नैदीस मुख्य नैदीस के हम बात जो हैं, जिले, कितने जिले हैं? 33 जिले हैं. चिक है? हम बात करते हैं लोकसभा की सीटों की, तो यहां पर जो हैं 26 लोकसभा की सीटे हैं और 11 इसमें राज्यसभा की सीटे हैं. विदान सभा की सीटों के हम बात करें, तो इसके अंदर 182 जो हैं विदान सभा की सीटे हैं, कलियर हैं, 182, 26, 11, अब हम बात करते हैं छेतरफल की, इसका जो छेतरफल, गुजरात का जो छेतरफल है, वो कितना है, छेतरफल की बात करें, तो 1,6,024 वरक किलोमेटर एरिया में फैला हुआ है भारत का पांचवा सबसे बड़ा हम बात करें पांचवा जो है पांचवे नमबर पे आता है छेतरफल के अंदर ठीक है फिफ्ट रेंग के है इसका छेतरफल के अंदर और हम बात करें पोपुलेशन की तो हम जनसंख्या में इसका नमबर है लगबग इसकी 6 क्रोड 27 लाख इसकी पोपुलेशन है छे क्रोड 27 लाख के अकोर्डिंग इसकी पोपुलेशन है हम बात करें साकसरता की तो लगबग 78 परशेंट जो है इसकी साक्सरता है, कितने साक्सरता है, 78.03% है, और यह दी हम बात करें इसके sex ratio की, तो sex ratio की हम जहां तक बात है, sex ratio देखिया, sex ratio जो है, 1000 के पीछे 919 है, ठीक है, 1000 के पीछे 919, 919 महल है, 78% इसकी साक्सरता है, और यहां का जो लोक निर्ते है, वो है गर्बा, लोक निर्ते क्या है, गर्बा है, ठीक है, और हम बात करें, गुजरात की जो, जो गुजरात है, इसकी हम यदि GDP की बात करें, GDP की बात करें, तो लगए 15 लाग क्रोड इसकी GDP है, मोस्ट पॉपूलर राज्यों के अंदर आता है जीडीपी के अंदर और यहां पर 308 वरक किलोमेटर एरिया जो हर परती वरक किलोमेटर इसकी डैनसिटी है ठीक है चलिए गरबा यहां का लोक निरते हैं अब बात करते हैं बोर्डर स्टेट की बोर्डर स्टेट की हम बात करे तो यहां पर आप देख सकते हैं कि जो है पस्षिम में अरब सागर उत्तर में पाकिस्तान पड़ता है पुरों में मद्य परदेश और दक्षिन में महराश्टर और एक इसमें राजस्थान राजस्थान की भी सिमा लगती है तो यह जो है बोर्डर सचिंग एरिया है इसका फिर हम नेक्स्ट हम बात करते हैं नेशनल पारक की तो यहां पर नल्सरो और पक्षिय ब्यारण है यह गिर काफी आपको बता है गिर नेशनल पारक है बलेक बग काडा हीरन नेशनल पारक है और वसंदा नेशनल पारक है तो यह यहां पर जो है नेशनल पारक है कलीर है चल लेंग्वेज है वो है हिंदी, ठीक है, कुछ और हम इपोर्टेंट बातों की जो देखें, टूरिस्ट पलेस की बात करें, नल सरोवर पक्षिय ब्यारन है, साबरमती आसरम है, हडपास्तल, लोथल, आप सब को पताए कि लोथल ऐसा स्थान है, जो बताए गया था कि ये जब सिंदू गाटी सबित्ता के टाइमी यहां, समुन्द्री जो जहाज वेगरा यहां पर बताएगे, ठीक है, चलिए, नेक्स हमें बात कर रहेते हैं, यहां जो गुजरात भारत के पस्चमी, पस्चिमी स्थीत है, और जिसका समुन्दी तट जो 600 किलोमेटर इसका हम बात करे सोड़ा सक किलोमेटर जो है, इसकी तटिये रिखा की हम बात करते हैं, साबरमती जो है, गुजरात की सबसे बड़ी नदी है, साबरमती, उसके बाद हम बात करें, तापती नदी है, बड़ी, सलिए रहे, चलिए, नेक्स्ट चीजे हम देखते हैं, नर्मदा जो है, का मैंचेस्टर एमदाबाद है, 26 जनुरी 2001 को गुजरात के भुज में भारत का सबसे बड़ा जो है, बुकम पाया था, यहां पर यह चीज भी आप देख सकते हैं, नेक्स्ट आम बात करें, केंद्री ये नमक समुंद्री रसायन और संस्थान भावनगर गुजरात में है, सिंदु गाटी सबेताग सबसे महतवकून के अंदर लोथल गुजरात में है, और इस राजे का परमुख बंदरगा कौन सा है, कांडला, कांडला जो बंदरगा है, इसका परमुख बंदरगा है, गुजरात का परमुख सूती वस्तर उद्योग है, और सबसे लंबी हाली में गुजरात के गांधी नगर में भारत की पहली बैटरी चली सिटी बस सेवा के हम बात करें सिटी बस सेवा सुबारम किया गया है गुजरात के अहमदावाद में विस्व का सबसे बड़ा स्टेडियम जो है हम बात करें विस्व का सबसे बड़ा स्टेडियम जो 700 की लागत से तैर किया है हाली में गुजरात के महिपार जिले में भारत का पहला डायनसौर पारक खोला गया जिसका उद्गाटन वीजे रुपानी जो यहां के सीय में उन्हों ने किया है हाली में दुनिया का सबसे पहला cng port टर्मिनल गुजरात के भावनगर बंदरगा पर और भारत नेक्स्ट हम बात करते हैं हाली में भारत का पहला समुंदरी संग्राले भी लोथल के अंदर जो है समुंदरी संग्राले लोथल में बनेगा कलीर है चलिए कुछ और मोस्ट इपोर्टेंट हम बातों की बात करते हैं इसके अंदर गुजरात के अंदर कच्छ है वो थार रेगिस्तान में स्थीत है यह एक मौसमी दल्दली जो है खारा मिट्टी होती है आपर और गिरनार सबसे उंची यहां की चोटी है एक शापूतारा राज्य का एक मात्र हेलिस्ट सन है सापूतारा सरदार सरोर पर्योजना नर्मदा नदी पर है और एक और इपोर् तरेंट जो चीजे है वो है यहां पर स्टैच्यू ओफ यूनिटी ऐसे 182 मिट्र जिसकी उंचाय है नर्मदा नदी पर सरदार सरोर डेम पर जो सरदार वलभ बाई-पटेल की जो स्टैच्यू बनाया गया है दुनिया का सबसे उचा स्टेचू है 182 मेटर इसकी उचाई है राम वी सुतार ने इसको बनाए है किसे ने बनाए है राम वी सुतार राम वी सुतार ने इसे स्टेचू को बनाए है कलियर है चलिए नेक्स्ट हम बात करते हैं जो रमदा नदी के ऊपर है यह चीज आपने देखे लिए और अब आपको जो है कुछ महतोपूने क्युस्सन है